Hi guys, welcome and welcome back to my channel. I hope कि आपने Scratch outfit वाली वीडियो देख ली होगी, अगर नहीं देखी तो लिंक दे दूंगी, चेक कर लेना। तो यही सूट की आज हम कटिंग करेंगे, Anarkali सूट। ये पाँच मीटर फैब्रिक है जो मुझे गिफ्ट में मिला था भाभी के द्वारा। तो इसको हम कट करके Anarkali सूट बनाएंगे। तो अभी आप देख सकते हैं काफ़ी प्रिटी लग रहा है वाला सूट। सो आप Scratch outfit वाली वीडियो देख लेना, अभी उसका जो थंबनेल है ये वाला मैं आप ऐड कर देती हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे जो फैब्रिक है उसमें से हमें निकालना है अपर पार्ट, जो हम अपर कट करेंगे। तो इसमें मैं फिफ्टीन एंड हाफ कट कर रही हूँ, एक बार थोड़ा प्लस लेके चलती हूँ हमेशा। फिफ्टीन एंड हाफ पर मेजर करके मैंने मार्क लगाया एंड then cut कर दिया। उसके बाद जितना फैब्रिक बचता है उसमें से हम स्लीव्स निकालेंगे। पाँच मीटर फैब्रिक था, पहले अपर निकाल दो फिर स्लीव्स निकालनी है। अभी मैं स्लीव्स का मार्क कर रही हूँ। स्लीव्स का जो मार्क मैंने किया वो ट्वेंटी सेवन करा है, क्योंकि मुझे थोड़ी सी ना आगे सिल्वर चाहिए, चुमटे बोलते हैं जो भी बोलते हैं वो मुझे चाहिए आगे, थोड़ी लंबी चाहिए स्लीव, चूड़ी वाली स्लीव जैसे बोल देते हैं। अब जितना फैब्रिक बच गया, यहाँ पे चार मीटर फैब्रिक बचा है, तो ये चार का चार यूज़ हो जाएगा हमारे घेर के अंदर। तो इसे मैंने फोल्ड कर लिया, जैसे पहले सिंगल फोल्ड किया, अब फिर फोल्ड किया, अब इसे रखा, फिर से फोल्ड किया, अब मैं इसे फिर फोल्ड कर दूँगी, ठीक है। तो हाँ, अब मैंने इसे फिर फोल्ड कर दिया। अब सारी लेयर्स को एकदम इकट्ठा कर लो, चाहे पिंस लगा लो, कहीं से भी ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए, ठीक है। साइड से मैंने ये जो मैं बता रही हूँ चार लेयर है, मतलब टोटल आठ होगी, ऊपर चार नीचे चार। तीन इंच साइड पे छोड़ना है, ये कमर के हिसाब से होता है। मैंने कमर रख रेडी रखनी है पंद्रह इंच, तो उस हिसाब से मैंने तीन छोड़ा है। उस साइड से तीन छोड़ा और इस साइड से भी थ्री छोड़ दिया मैंने, ठीक है। थ्री का मार्क लगा के मिला दो इंची टिप से, इस तरीके से मिला दो और मार्क लगा के वहाँ से कट कर दो। तो ये हमारी कलियाँ निकलेंगी जिसमें हमारा कपड़ा बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा। तो मुझे कपड़ा बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना था, इसलिए मैंने इस तरीके से कलियाँ कट की, ताकि चार मीटर फैब्रिक है तो मेरा पाँच मीटर घेर निकल जाए। तो सिंपली थ्री इंच का मार्क लगाया, मिलाया, ये कट होगी हमारी कलियाँ। अभी जॉइंट करने का ध्यान से सुनना, साइड से भी जो जॉइंट है वो भी कट कर दो, ठीक है, इधर से भी और उधर से भी, क्योंकि हमें कलियाँ चाहिए तो जॉइंट कहीं नहीं होना चाहिए। अभी इनको जोड़ना है ना, जो हमें स्टिच करना है वो कैसे करना है, रेव के साथ स्ट्रेट करना है बात। अब देखो ये स्ट्रेट है, ये स्ट्रेट आपको दिख रही है ना, अब इसका राइट साइड ले लो, वो स्ट्रेट है, रखो उसे। वो दू-, दूसरी आपको दिख रही है उसका रेव उठाओ, स्ट्रेट को रखा ना मैंने, देखो स्ट्रेट को दिखा रही हूँ मैं, स्ट्रेट है, इसका रेव उठाना है आपको, ठीक, ये रेव है, इसके ऊपर रख दो, यस, राइट साइड अंदर रॉन्ग साइड बाहर, ठीक है। तो इस तरीके से स्टिच करना है, मतलब रेव के साथ स्ट्रेट स्टिच करना है, थोड़ा सा ऊपर नीचे आएगा वो आपको हैंडल करना पड़ेगा, ठीक है, इसलिए थोड़ी सी लेंथ पहले प्लस लो। तो अगेन बता रही हूँ, ये स्ट्रेट है, वो रेव है, इसके ऊपर रख दो, बस मेक श्योर राइट अंदर रॉन्ग बाहर साइड। एक बार ना समझ आए तो फिर से वीडियो सुन लेना, ठीक है। स्ट्रेट के साथ हमें आ, रेव जोड़ना है, स्ट्रेट के साथ स्ट्रेट नहीं जोड़ना, रेव के साथ रेव नहीं जोड़ना। तो ये सारी कलियाँ जॉइंट कर ली, आप देख सकते हैं कितना प्यारा घेर बन चुका है इसका। तो सारी कलियाँ हमने जॉइंट कर ली, मैं आपको दिखा रही हूँ जैसे इसके बाद जो कलियों का ऊपर घेर है ये वाला आप मेज़र कर लेना कि आपका तैयार हो रहा है या नहीं। बाय बाय द वे होगा जितना भी अब मेरा हो रहा है सिक्सटीन इंचज़ आ रहा है यहाँ पे। नेक्स्ट हम अपर पार्ट का जो पार्ट निकाला था अब हम वो उसका कट करेंगे। बेसिक ये कटिंग बहुत बेसिक है, जैसे आप नॉर्मल करते हो सूटों के अंदर वैसे ही करनी है। कपड़े को फोल्ड कर लिया मैंने, फोर लेयर्स होगी कपड़े की। मैंने seven and half inches shoulder छोड़ा है एंड शोल्डर जो मतलब होल रख रही हूँ सेवन एंड हाफ इंचज़, तीरा seven and half, shoulder seven and half लगा के राउंड मतलब गोल मार्क कर दिया एंड देन बस्ट की फिटिंग ले ली एंड देन चेस्ट की फिटिंग ले ली और कटिंग कर दी और ऊपर से शोल्डर को डाउन कर दिया half inch. बे वेरी वेरी बेसिक कटिंग जो हम नॉर्मल सूटों के अंदर करते हैं वैसे ही करनी है, इसलिए मैंने इसको ज़्यादा डीपली रखा नहीं, तो वैसे ही करनी है। जितनी भी आपकी बस्ट एरिया है या फिर जितना आप तीरा लेना है उतना लेकर आप शोल्डर कटिंग कर लो। इसको कट करने के बाद सेंटर के मार्क लगा लिए ताकि ऊपर नीचे जो हम गला बनाएंगे वो ऊपर नीचे ना हो। नेक्स्ट हम स्लीव्स के लिए आते हैं। स्लीव्स का जो पार्ट कट करा था हमने ट्वेंटी सेवन इंचज़, अभी हमें शोल्डर के हिसाब से, तो मैं बचा फैब्रिक साइड से निकाल दूंगी। शोल्डर पे होता है तीन इंच ऊपर मार्क लगाया, अब तिरछा मिला के देख लो आपका शोल्डर निकल रहा है, तो मेरा तो निकल रहा है एट इंच या एट एंड हाफ चाहिए मुझे, तो इसलिए मैंने कपड़े को थोड़ा पीछे रखा। थ्री इंच ऊपर मार्क लगाया, तिरछा मिलाया, एट एंड हाफ पे मेजर करा एंड देन नीचे जितनी आपको स्लीव्स रखनी है चार इंच थ्री एंड हाफ, तो वो लगा के मार्क, फिटिंग का मार्क है ये वाला जो भी मैंने लगाया है। अब इसके पीछे ही एक इंच के ऊपर एक मार्क और लगाऊंगी जिस पे मैंने कटिंग करनी है। तो जो मार्क पे लगाया, I know आपको मार्क नहीं दिख रहा, बट आप मेरे कटिंग देखो जहाँ मैं कटिंग करती हूँ, ठीक है। तो ये कटिंग मैंने कर दी स्लीव्स की। ऊपर से टू लेयर्स उठा के शोल्डर को डाउन करना है अगेन, यहाँ पे ज़रूरी होता है स्लीव्स के अंदर ताकि हमारे सल ना आए। तो ये हो गया। इसके बाद मैंने सेम जो हमने अपर पार्ट कट किया था, जो मैंने अपनी शोल्डर कट किया, इसकी मैंने अस्तर भी कट कर लिया लाइनिंग, ठीक है। सेम वैसे ही करना है, प्रेस कर लो और वैसे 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 कैंची से आप कट कर लो और उसके साथ उसे अटैच कर दो, जॉइंट कर लो, स्टिच कर लो। स्टिच करने के बाद मैंने नेक भी बना लिया। नेक मैंने नहीं बताया इस वीडियो के अंदर, वेरी वेरी सिंपल, बहुत सी वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे नेक की। तो सात इंच का डीप नेक रखा है, पीछे वाला सेवन एंड हाफ है, आगे वाला साफ है, सात इंच का है और चौड़ाई मेरी छः इंच है। थ्री रखी है मैंने, छः इंच रेडी हो गई। नेक्स्ट क्या करना है, जो फ्रंट पार्ट है इस पर मैंने गोल्डन कलर की लाइक कुछ piping kind of like piping तो नहीं, मतलब लेस की तरह ऊपर लगाना है मुझे। तो ये गोल्डन फैब्रिक है, ये फैब्रिक कौन सा है कैसे है दूसरी वीडियो में मैंने बता रखा है, अच्छे Scratch outfit वाले वीडियो में, वहाँ आप देख लेना ये फैब्रिक कौन सा है, ये लेस का काम करता है। तो यहाँ पर मैंने बता रही हूँ कैसे मैंने नेक पे लगाया। तो इस तरीके से फोल्ड करके मैंने फ्यूज़ पेपर ऐड किया, फोल्ड करके इस तरीके से बना ली स्ट्रिप, वो लगा दी। सेम मैंने स्लीव्स के आगे तीन लेयर लगा दी, एक एक इंच के गैप पर पहली लगाई, फिर एक इंच छोड़ा, फिर दूसरी, फिर एक इंच छोड़ा, तीसरी लगा दी, इस तरीके से। अब दूसरी स्लीव खाली है, वहाँ पे बता रही हूँ कैसे लगाना है। स्ट्रिप निकालो इसके अंदर से, फ्यूज़ पेपर लगाओ, जैसे ये लगाओ दिखा रही हूँ आपको मैं। इसको फर्स्ट रखो, लगा दो, फिर दूसरी लगा दो, फिर तीसरी लगा दो। बहुत ही सिंपल है, अपने अकॉर्डिंग आपको चार लगानी है, पाँच लगानी है या दो ही लगानी है, वो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। इस, इस तरीके से लगानी है, मेज़र कर लो, मार्क लगा लो उतने गैप के अंदर। नेक्स्ट जो घेर मैंने तैयार किया था कलियों वाला, हमने लेंथ नहीं रखी थी, आपको ध्यान हो, कपड़े का जितना विड्थ थी, जितना वर्थ था कपड़े का, हमने उतना ही रखा। तो यहाँ पे मैंने लेंथ काट रही हूँ, जो भी लेंथ रखनी है आपने।
नेक्स्ट हम अब कट करेंगे इसका नीचे लाइनिंग का पार्ट, लाइक रेव में कट करेंगे। कलियाँ कट होगी, स्लीव कट होगी, अपर पार्ट कट हो गया। अब हमें लाइनिंग कट करनी है। लाइनिंग के लिए जितना फैब्रिक बचा मैंने फोल्ड करा, मैंने फिर से फोल्ड करा, तो ये लेयर्स होगी एट लेयर्स। अब ध्यान रखना, ऊपर भी चार, पीछे नीचे भी चार, तो एट लेयर्स होगी। इसको मैंने बिछा लिया इस तरीके से, आप देख रहे हैं इस तरीके से मैंने बिछा लिया। अब साइड में ला, जो कॉर्नर है वो जॉइंट वाली साइड में ला के रख दिया, साइड वाला कॉर्नर जॉइंट वाली साइड ला के रख दिया। अच्छे से कपड़े को सेट कर लेना है। अब आपको देखना है कि जो कमर आपकी कलियों वाली है, कलियाँ उठाओ अपनी, उसमें जो कमर रेडी हुई है सोलह इंच रेडी हुई है, हमें पंद्रह, तो उसी के हिसाब से हमें कट करना है। तो यहाँ पे मार्क मैं लगाऊंगी फोर का, अपने अकॉर्डिंग, जहाँ पे आपका लगता है फोर हो गया वहाँ पे छोड़ दो। फोर का लगाया तो ये हो गया, फोर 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 सोलह हो जाएगा ऑटोमेटिक, ठीक है। तो अभी लेंथ लेनी है, लेंथ मैं ले रही हूँ थर्टी एट, दिखा भी रही हूँ आपको। लेंथ में कटिंग के बाद फोर छोड़ने के बाद थर्टी एट लेंथ में ले रही हूँ। हाँ I know ये थोड़ी सी लेंथ ज़्यादा है, लेकिन बाद में कटिंग हो जाएगी। मैं हमेशा प्लस लेके चलती हूँ, तो यहाँ पे लेंथ का मार्क नहीं आ पाएगा, इसलिए हमें फैब्रिक की ज़रूरत पड़ेगी ऐड करने की भी। तो मैं यहाँ पे फैब्रिक ऐड करूँगी। तो पहले ऊपर से चार इंच कट करूँगी और जितना नीचे मैंने मार्क लगा दिया थर्टी एट का, वहाँ पे कट कर दूँगी। अब हम जोड़ेंगे इसमें फैब्रिक। जो ये जो कटा हिस्सा आपको दिख रहा है सामने, ये वाला, यही मैं इस साइड रख दूँगी। अभी आप देखिए, पहले तो मैं जॉइंट कट करूँगी, वो साइड वाला जॉइंट जो आ रखा है ये कट कर देंगे, क्योंकि हमें इसमें जॉइंट लगाना पड़ेगा लेंथ कंप्लीट करने का। अभी लेंथ कंप्लीट नहीं है इसकी, तो काफ़ी जॉइंट आएंगे इसके अंदर। तो फिर से मैं इसे वैसे ही फोल्ड कर दूँगी। इस बार मैं ट्राई कर रही हूँ अच्छे से एक्सप्लेन करूँ। <laughs> ओके, तो वो बचे हुए फैब्रिक को मैंने इधर रखा एंड फिर लेंथ लगाना शुरू कर दिया thirty eight, thirty eight, thirty eight, thirty eight, ठीक है। इस तरीके से बहुत ही छोटा सा टुकड़ा निकला, एक इंच का, डेढ़ इंच का, बस इतना ही है। अब वहाँ पे जो मार्क लगाया मैंने वहाँ से उसको कट करके साइड से भी इक्वल कर दूँगी और इसके साथ हमें जॉइंट करना है, सिंपल बस। अब जो ऊपर वाला हिस्सा है, ये नीचे वाला तो कंप्लीट हो गया, ऊपर वाले की लेंथ कितनी छोटी पड़ी है अभी। फिर मैंने अलग से फैब्रिक लिया, उसमें से मैंने मार्क पहले मेज़र करूँगी कितनी लेंथ हमें चाहिए। अभी आके मेज़र कर लिया ना यहाँ से कि बारह इंच चाहिए मुझे, मेज़र बारह इंच थी मेरे यहाँ पे, तो बारह की पहले दो लेयर निकाली, ठीक है, ये दो लेयर होगी। फिर मैंने फिर से दो लेयर और निकाली, क्योंकि हम फोर लेयर आए हमारे ऊपर, फोर नीचे हैं फोर ऊपर है, इसलिए तो फोर लेयर्स होगी। पहले दो रखी और फिर मैंने दो रखी, दोनों रख दिया। अभी इसके ऊपर फिर से अच्छे से रखूँगी, रख दिया। अब जैसे जैसे शेप है उसकी आइडिया से पेन ले लिया मैंने अपना मार्क और लगा लिया और कटिंग शुरू कर दी। तो ये होगी लेंथ। वो किनारा बचा है, वहाँ जितना फैब्रिक बचा हुआ था साइड पे उसको यूज़ कर लिया। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है लेंथ। अब इसको जॉइंट करना है, बस ध्यान से करना है, देख देख के करना है जॉइंट, और फिर जॉइंट हो जाएगा। तो ये हो गया। जॉइंट करने के बाद अब मैं दिखाऊंगी आपको कि कैसे मतलब लगेगा ये जॉइंट करने के बाद। तो यहाँ पे मैंने जॉइंट कर लिया सारा, स्टिचेस जो थी, जो भी पार्ट्स थे सारे ऐड कर दिए, पिंस जो मैंने ऐड करी वो सारे निकाल दिए। अभी मैं घेर दिखाती हूँ आपको, घेर इसका सूट से भी ज़्यादा बना है। हालांकि मेरी एक मिस्टेक रह गई इसमें, मैंने घेर को कम कर दिया, कोई ऐसा कुछ नुकसान नहीं होता। अस्तर में अगर फैब्रिक का अगर आपका घेर ज़्यादा बनता है ना तो आप रख लो, अस्तर वाला कोई दिक्कत नहीं करता। तो फिर थोड़ा सा मैंने इसमें साइड में निकाला था घेर, अभी इसके ऊपर रखा मैंने मेरा सूट जो है कलियों वाला, तो मुझे लगा कि अस्तर वाला घेर ज़्यादा है तो इसलिए मैंने थोड़ा सा पार्ट्स कट कर दिया। यहाँ पे दिखा रही हूँ आपको ना पार्ट, ये वाला, ये पार्ट मैंने कट कर दिया और मुझे ऐसा लग रहा है कि कट नहीं करना चाहिए था। अगर आपका बढ़ रहा है ना तो आप कट मत करना। उसके बाद हमें क्या करना है, रेव जो नीचे हमने लाइनिंग करी है कट, उसको अटैच करना है कलियों वाले इसके साथ, क्योंकि उसी के मेजर की हमने कट करी है। तो देखा कहीं सल नहीं आ रहा ना, तो इस तरीके से कटिंग बराबर करो तो कहीं सल नहीं आएगा। अब ये देखो लाइनिंग कितनी सफाई से लगी है, दोनों साइड से मैंने लाइनिंग जो कट करी थी कलियों के साथ अटैच कर दी, ठीक है। अब इन्हीं को हमने क्या करना है, अपर पार्ट के साथ जॉइंट करना है। अपर पार्ट के शोल्डर मैंने जॉइंट कर लिए, अस्तर मैंने जॉइंट कर लिया, गला मैंने तैयार कर लिया। अब हम जॉइंट करेंगे। तो अपर पार्ट पे मैं पहले आपको नेक दिखा रही हूँ कैसे मैंने वो लगाई थी गोल्डन, इस तरीके से मैंने स्क्वायर में लगाया था। अब ये जो है राइट को राइट साइड से रख के जॉइंट कर देना है। मार्क लगा लो पहले अपना कमर का, कितनी आपको कमर चाहिए उसके अकॉर्डिंग जॉइंट कर दो। तो ये जॉइंट हो गई, ऐसे बन जाएगा। तो यहाँ पे मैंने जॉइंट कर दिए पार्ट्स, आगे वाला भी और पीछे दोनों पार्ट्स मैंने जॉइंट कर दिए। तो कुछ इस तरीके से दिख रहा है फ्रंट बैक। तो मैंने पहले आपको राइट साइड दिखाया, अभी मैं आपको रॉन्ग साइड दिखा रही हूँ कि कैसे जॉइंट किया है। तो इस तरीके से जॉइंट किया, आप देख सकते हैं कहीं भी सल नहीं आया। और इसके बाद इसे फिटिंग करेंगे और फिटिंग के बाद साइड स्टिचेस भर दो बस, और कुछ नहीं है इसके अंदर। तो फिटिंग करने के बाद स्टाइल जो साइड फिटिंग है वो सब करने के बाद, स्लीव्स लगाने के बाद यहाँ पे मैंने गोल्डन फैब्रिक लिया था। ये क्या है फैब्रिक वो दूसरी वीडियो में आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे सिर्फ फैब्रिक दिखा रही हूँ, लेस में काम आता है। तो इसका मैंने छः इंच की चौड़ाई में काटा, जिसमें मुझे ढाई इंच का फट्टा नीचे मतलब बॉर्डर लगाना है, उसके ऊपर फ्यूज़ ऊपर मैंने लगा दिया। अब ये ईजिली लग जाएगा, स्टफ़ उसका टाइट हो चुका है थोड़ा सा। तो अब हम इसे सूट पर लगाएंगे। तो इस तरीके से सूट कंप्लीट मैं बोल रही हूँ, फिटिंग हो चुकी है, स्लीव्स ऐड हो चुकी हैं और नीचे मैंने बॉर्डर भी इस पर लगा दिया है। तो स्लीव्स पे भी दिखा रही हूँ दोनों साइड से ये जो स्ट्रिप्स मैंने लगाई थी। तो वो जो मैंने आपको बता रही थी ढाई इंच का नीचे फट्टा लगेगा, बिल्कुल नीचे नीचे शर्ट के घेरे पे, ठीक है। तो अब हम लगाएंगे, वो बता रही हूँ आपको बॉर्डर लगाना कैसे है, ठीक है। तो लाइनिंग में जो मैंने दिखाया था नीचे, लाइनिंग को अलग जॉइंट करना है, सूट को कलियों वाले को जॉइंट अलग करना है, मतलब साथ में अटैच नहीं करना। साथ में अटैच तब करना जब आपकी दोनों इक्वल हों, अपर भी और लोअर भी, लाइक लाइनिंग भी और ऊपर कलियों वाला फैब्रिक भी एक सा घेर हो, तब दोनों को साथ में जॉइंट करना है। नीचे से फोल्ड कर दिया लाइनिंग को मैंने और अलग अलग मैंने जॉइंट कर दिया, फिटिंग कर दी लाइक दोनों, समझ रहे हो ना आप, फिटिंग कर दी दोनों की अलग अलग, साथ में जोड़ के नहीं करनी। अब ये जो था मैंने प्रेस की मदद से इसे पहले ढाई इंच का फोल्ड करा, दिख रहा है ये ढाई इंच है जहाँ पे दिखा रही हूँ, इसके अंदर मैंने ऐसे फोल्ड करके रख दिया और इतना मैंने छोड़ दिया। ऐसे कॉलर नहीं लगाते, बैंड नहीं लगाते गले पे, उस वो इसी पैटर्न से लगानी है हमें, इतना जगह छोड़ दी। अब ये Stitching में काम आएगी। फैब्रिक लो, लाइक घेर लिया मैंने, इसके ऊपर रखा मैंने इस तरीके से, राइट राइट को राइट साइड से, एंड यहाँ पे स्टिच आएगा जहाँ मैं बता रही हूँ यहाँ पे स्टिच आएगा, और उल्टी साइड करके वो जो Stitching करी हुई है वो दबा देंगे। अभी दिखाऊंगी आपको मैं कैसे दबाना है। ऐसे दबाया अंदर और उसके ऊपर वो रखा, पता नहीं चलेगा कि कैसे, मतलब एक गुम स्टिच हो जाती है।
तो ये हो गया कंप्लीट सूट। प्लाजो की कटिंग की वीडियो अलग है, दुपट्टा कैसे रेडी किया उसकी वीडियो मतलब प्लाजो वाले में ही है, तो वो वीडियो भी आप देख लेना अगर आपको लगता है कि दुपट्टा कैसे रेडी किया है। बहुत ही सिंपली तरीके से ये बॉर्डर लग चुका है, उसके ऊपर फिर से मैंने एक स्ट्रिप लगाई है जैसे स्लीव्स पे लगाई थी, तो वो भी लगा दी मैंने। तो कंप्लीट सूट रेडी हो चुका है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है, समझ आता है मेरा कुछ बताया हुआ, देन प्लीज़ लाइक करना वीडियो को, Subscribe करना चैनल को, also press the bell icon ताकि जो भी नई वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और Scratch outfit वाली वीडियो देखना है, पहले भी बहुत सारी वीडियोस मैंने बनाई है, सब्यसाची या फिर पिंक सूट, ग्रीन सूट, वो भी आप देख लेना। So yeah that is the today's video, I hope you like it. अब मैं मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए take care, bye, love you.